हेलो प्यारे बच्चों, मैं करमवीर आपका अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। प्यारे बच्चों, थ्री डायमेंशन Geometry से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूं। देखिए, इसके बारे में एक बार बेसिक डिस्कस कर लेते हैं क्या है। देखिए, दो लाइनें हैं, मान लीजिए ये लाइन है, ठीक है, एक ये लाइन है, इसके डायरेक्शन रेशियो जो है ए वन, बी वन और सी वन, ठीक है भाई। एक मान लीजिए कोई ये लाइन है, ठीक है, ये लाइन है लाइन वन और ये लाइन है लाइन टू, ठीक है। इसके डायरेक्शन रेशियो है ए टू, बी टू और सी टू, ठीक है। अब मैं कहता हूं कि line one, line one perpendicular line two, perpendicular line two, if and only if, if and only if. कैसे, क्या तरीका है कि इसकी इसके साथ product A one dot A two plus B one dot B two, B one dot B two plus C one dot C two, C one dot C two, इनकी प्रोडक्ट कॉरस्पॉन्डिंग डायरेक्शन रेशियोज की प्रोडक्ट का सम कर दें तो मुझे क्या मिलना चाहिए, जीरो मिलना चाहिए। तो मैं कह दूंगा कि भाई ये दोनों लाइनें क्या हैं, perpendicular है ईच अदर, ठीक है भाई, क्लियर। इस कंसेप्ट का मैं इस्तेमाल करूंगा, ठीक है। और एक बात और, मान लीजिए एक लाइन के एंड पॉइंट दे रखे हैं, ये पॉइंट है एक्स वन, वाई वन और जेड वन, ठीक है। और ये एंड पॉइंट देख, मान लीजिए ए दे रखा है, ये बी दे रखा है, एक्स टू, वाई टू और जेड टू, ठीक है। तो इसके डायरेक्शन रेशियोज क्या रहेंगे, डायरेक्शन रेशियोज क्या रहेंगे कि भाई X two minus X one, Y two minus Y one और Z two minus Z one, ठीक है भाई। हमें इस लाइन के डायरेक्शन रेशियो भी निकाल सकते हैं, हमें एंड पॉइंट पता होना चाहिए, ठीक है भाई। देखिए इस क्वेश्चन को देखिए, अब सॉल्यूशन करते हैं इस क्वेश्चन का। क्या कह रहा है प्यारे बच्चों, शो करना है, ठीक है भाई। एक लाइन इन दो पॉइंट के थ्रू निकलती है और वो perpendicular है उस लाइन के जो लाइन इन दो पॉइंट्स के थ्रू पास होके जाती है, ठीक है भाई। तो मैं इनको नाम दे देता हूं, लेट, लेट ए, ए पॉइंट मैंने क्या ले लिया, वन माइनस वन और टू। बी पॉइंट क्या ले लिया, ये थ्री फोर और माइनस टू। सी पॉइंट क्या लिया प्यारे बच्चों हमने, सी पॉइंट लिया zero three two. And D point क्या लिया, थ्री फाइव सिक्स, ठीक है भाई। तो अपने पास दो लाइनें हो गई, एक लाइन तो ये है ए बी और एक लाइन ये है अपने पास सी डी, ठीक है भाई। तो मेरे को ये प्रूफ करना है कि ये दोनों लाइनें एक दूसरे पर perpendicular है। टू शो, टू शो क्या प्रूफ करना है, A B perpendicular C D, ये प्रूफ करना है। तो प्यारे बच्चों क्या करें, लाइन ए बी का डायरेक्शन रेशियो पता चल जाए और सी डी का डायरेक्शन रेशियो पता चल जाए तो हम आराम से ये काम कर सकते हैं। तो देखिए यहां से देखिएगा, direction ratios, direction ratios, direction ratios, ratios of line A B are क्या रहेंगे प्यारे बच्चों, देखना X two minus X one मतलब कि three minus one, three minus one, फिर क्या आएगा four minus minus one, four minus minus one, फिर क्या आएगा माइनस टू माइनस टू, ठीक है। That is ये क्या आ जाएंगे आपके इक्वल टू, मैं लिखूं तो क्या आएगा, ये टू आएगा और ये कितना आएगा फोर माइनस माइनस वन तो ये फाइव हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा माइनस का फोर, ठीक है भाई। And direction ratios, direction ratios of line C D are क्या होगा, देखो ये सी रहा ये डी रहा, तो क्या आएगा three minus zero, three minus zero, फिर क्या आएगा फाइव माइनस थ्री, फिर क्या आएगा सिक्स माइनस टू। तो प्यारे बच्चों क्या आ गया, थ्री बच गया, ये कितना बच गया टू, और ये कितना बच गया फोर। Now अब क्या करते हैं प्यारे बच्चों, हम क्रॉस्पॉन्डिंग डायरेक्शन रेशियोज की प्रोडक्ट का सम करते हैं। तो इसकी प्रोडक्ट इसी के साथ two multiply three plus five multiply two plus minus four multiply four. तो देखिए क्या, इसकी इसके साथ प्रोडक्ट प्लस इसकी इसके साथ प्रोडक्ट प्लस इसकी इसके साथ प्रोडक्ट। तो प्यारे बच्चों देखिए क्या बनेगा, ये आएगा सिक्स, ये आएगा टेन और ये कितना आएगा प्लस में माइनस फोर और फोर की मल्टीप्लाई करो तो माइनस का सिक्सटीन। तो प्यारे बच्चों ये कितना है सिक्सटीन और ये minus sixteen, sixteen minus sixteen equal to zero. देखो मैंने यही बताया था आपको कंसेप्ट, जब क्रॉस्पॉन्डिंग डायरेक्शन रेशियोज की प्रोडक्ट का सम क्या आ जाए जीरो, तो हम क्या कह देंगे, this implies, this implies A B perpendicular C D, ठीक है, line A B perpendicular line C D. I think प्यारे बच्चों आपको ये क्वेश्चन विद बेसिक अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर, अ, समझ आया तो मुझे कमेंट करके बताइए, और वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स में शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें प्यारे बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, टिल then bye bye प्यारे बच्चों।